नमस्क्रा दोस्तों में डड्र संजय कुमार ग्रेलू इलज देखिो अज आपके लिए एक नए वीडियो लेकर आया हुं यह वीडियो है उनके लिए छिन पसली का दर्द रहता है पसली में दर्द है सिर में दर्द है और हर दूसरे या पांचवे दिन दर्द हो जाता है जैसे इसमें जिनके पसली में continue दर्द रहता है उसमें बहुत अच्छा काम करेगा जो मैं उपाई बताने जा रहा हूं आपको आपको लेना है गरम गरम पानी मतलब आपको एक कटोरी में गरम पानी कर लिए और हिंग को बारिक माहीम पीस लीजिए और गरम पानी में हिंग को डाल दीजिए कटोरी में जो आप पानी लें हिंग उतना ही डाले इतना पानी जैसे कि चार चमच पानी और हिंग का पॉडर होता है उसको आप पीसकर एक छोटी डीबी में रख लीजिए क्योंकि यह आपको बार-बार लगाना पड़ेगा और आप इसमें एक लेब बना के तयार कर लें जैसे माथे में सिर में दर्द है लेब लगा लें पसलियों में दर्द है जहां भी पसलियों में दर्द है वहाँ पे आप लेब लगा लें सुबह और शाम को आपको लेब लगाना है अगर ज्यादा दर्द है तो आप रात में भी लेब लगा कर सो जाए हैं और आपके पसलियों का दर्द बिल्कुल ठीक होगा और एक कटोरी गरम पानी जो मैंने आपको बताया है एक कटोरी गरम पानी रखें जैसे आप लेप लगाएं एक कटोरी आपको माथे में आप लेप लगा सकते हैं तो आप माथे पर भी लगा सकते हैं और सर में भी लगा सकते हैं आपका सरदर्द बिल्कुल ठीक हो जाएगा आपको कोई मेडिसन लेने की आवशक्ता नहीं पड़ेगी और आप स्वस्त हो जाएंगे अब मैं आपसे आगे चाहूंगा नमस्कार नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर संजे कुमार लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेर कीजिए कमेंट्स कीजिए मैं आपको जवाब दूँगा देखें मेरे आरवेदी कुपाई घरेलू पाई सटी कुपाई आपके लिए दोस्तों